Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Jashan की वीडियो शेयर कर रही हूँ। हाई braided bun की वीडियो शेयर करूँगी। बहुत ही सुंदर मैंने Jashan के बन बनाया है ब्रेड बनाकर। तो गाइज़, अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि Jashan की वीडियो को तो आप वैसे भी बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, प्यार देते हैं। तो गाइज़, I hope आपको ये वाली वीडियो भी अच्छी लगे। तो चलिए गाइज़, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, सबसे पहले ना Jashan के बालों पर मैंने अच्छी तरह से ऑयलिंग की है और सभी टैंगल्स को मैंने रिमूव किया है। और अब सबसे पहले मुझे उसके पॉनीटेल करनी है। जब मुझे उसके सिंगल पॉनीटेल करनी होती है ना तो उसके बाल बिल्कुल हाथों में भी नहीं आते। अभी मैंने इतनी अच्छी उसके बालों पर इतनी ज़्यादा मैंने ऑयलिंग की हुई है। जब मैं उसके सेंटर पार्टीशन कर देती हूँ ना, फिर बाल दोनों साइड से थोड़े हल्के हो जाते हैं, हाथों में आ जाते हैं। बट जब सिंगल पॉनीटेल करनी हो ना, उसके बाल हाथ में आते ही नहीं हैं। उसके बाल इतने ज़्यादा हैवी हैं कि पॉनीटेल बनाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, हाई पॉनीटेल बनाना। लो पॉनीटेल या लो ब्रेड तो मैं बना सकती हूँ, बट हाई बन बनाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। रबड़ बैंड उसके बालों में आता ही नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि कितनी मुश्किल से मैंने उसके हाई पॉनीटेल की है। इसीलिए मैंने सबसे पहले उसके बालों पर ऑयलिंग की है, सभी टैंगल्स को रिमूव किया है कि ताकि बाल थोड़े हल्के हो जाएं। इतने ज़्यादा उसके हैवी बाल है, बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा लंबी है कि मतलब किसी टाइम तो हमें परेशानी होती है बन बनाने में, ब्रेड बनाने में, जूड़ा करने में उसके बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है, टैंगल्स रिमूव करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। उसके बाल इतने ज़्यादा हैवी हैं। तो देखिए मैंने रबड़ बैंड उसे वेयर कर दिया। हाँ, ये बन मुझे बनाना है। अब मैं ब्रेड बना रही हूँ, सिंगल ब्रेड बना रही हूँ। तो आप उसकी ब्रेड भी देख सकते हैं कि इतनी ज़्यादा उसकी मोटी वाली ब्रेड बनती है ना कि मतलब जैसे हमने तीन हिस्सों में बाल बांटे हैं ना, तो एक एक हिस्से के बाल पता लगते हैं हाथों में पकड़े हुए, इतने ज़्यादा हैवी उसके बाल हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने ब्रेड बनाई है। सभी टैंगल्स को मैंने पहले ही रिमूव कर लिया है ऑफ कैमरा, ऑयलिंग भी मैंने उसके ऑफ कैमरा कर ली है। ब्रेड उसकी इतनी ज़्यादा हैवी है, बन इतना सुंदर उसके बन बना था ना कि यही बाल अगर किसी लड़की के होते ना तो इतने प्यारे प्यारे, इतने सुंदर उसके हेयर स्टाइल बनने थे। या फिर हम ओपन भी बालों को छोड़ लें या बालों को थोड़ा स्ट्रेट करें तो बड़े ही सुंदर लगने थे। बट Jashan तो आप सबको पता है कि ऑल टाइम वो जूड़ा करके ही रखता है। बहुत ज़्यादा मतलब ऑयलिंग मैंने अभी नहीं की है, थोड़ा कम ही मैंने ऑयल लगाया है। तो देखिए इस तरह से मैंने उसके ब्रेड बनाई है। लास्ट में मैं रबड़ बैंड नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे बन बनाना है।
तो देखिए गाइज़ इस तरह से ना मैंने ब्रेड को फोल्ड किया है, बड़ा सुंदर बन बना था उसके, पूरी ब्रेड नज़र आ रही है। तो देखिए गाइज़ लास्ट में बन की लुक कुछ इस तरह से आई है, बिल्कुल हाई बन मैंने बनाया है और ऑयली बालों पर मैंने बन बनाया है, Braided bun है, ब्रेड बनाकर फिर बन बनाया है। तो गाइज़ आपको ये वाला हेयर स्टाइल कैसा लगा, ये बन आपको कैसा लगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी। तो आप बिल्कुल क्लोज से बन की लुक देख सकते हैं। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.